Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो आज की इस वीडियो हम देखेंगे class third UP police math को लेकर आपको ये क्लासेस प्रोवाइड कराई जा रही हैं। यूपी पुलिस नहीं बल्कि अदर कोई भी आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम यहाँ पे रहता है तो वहाँ भी ये जो क्लासेस है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आज हम क्लास थर्ड में देखेंगे HCF और LCM से किस तरीके से आपसे UP POLICE CONSTABLE जो आपका भी एग्जाम हुआ था और जो प्रीवियस ईयर के जो भी एग्जाम हुए वहाँ पे किस तरीके से आपके क्वेश्चन पूछे गए। साथ साथ हम और भी जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए वो भी हमने पिक किए हुए हैं। इस क्वेश्चन में ट्वेल्व से फिफ्टीन क्वेश्चन हम आज हम देखेंगे, जो कि सारे डाउट जो होंगे S F L C M लेके आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। इससे पहले मैंने दो क्लास पहले ही अपलोड कर दी हैं। इससे पहले क्लास फर्स्ट में हमने समांतर श्रेणी के किस तरीके से आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए वो कॉन्सेप्ट हमने आपको समझाया था अच्छी तरीके से। एंड सेकेंड क्लास जो आपकी रही है वो हमारी नंबर सिस्टम यानी कि UNIT DIGIT से रिलेटेड जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं वो हमने वहाँ पे आपको कंप्लीट कराए थे। तो आज की क्लास नंबर थर्ड में देखेंगे HCF और LCM के क्वेश्चन किस तरीके से आपसे पूछे जाते हैं और आपको कैसे एग्जाम में उनको सॉल्व करना है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। अगर आप उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ साथ हमारे चैनल का जो बेल आइकन है आप उसको ऑन कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा जो आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन होगा वो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर वन में आपसे बोला गया है दो संख्याएं हैं जिनका अनुपात है तेरह अनुपात नौ के अनुपात में है, यदि उनका HCF थर्टीन है तो बड़ी संख्या आपको ज्ञात करनी है। ठीक है ना, संख्याओं का रेशियो आपको दे रखा है, संख्याओं का रेशियो आपको दे रखा है कितना, थर्टीन रेशियो नाइन। ये संख्याओं का रेशियो, अगर हम रेशियो को हटाते हैं तो हमारी जो संख्या यहाँ से बनेगी वो हमारी बनेगी कितनी, थर्टीन एक्स एंड आपका बनेगा नाइन एक्स। मतलब हम क्या करते हैं रेशियो को हटा के एक यहाँ पे हम कोई भी एक वेरिएबल ले लेते हैं, एक्स हमने यहाँ पे ले लिया है तो नंबर्स हमारे हो गए थर्टीन एक्स और नाइन एक्स। ओके, ये आपके पास दो नंबर आ चुके हैं। अगर इसके HCF की बात मैं करूँ आपसे, इसका जो HCF आएगा इन दोनों नंबरों का वो हमारा एक्स होगा। HCF हमारा क्या होता है, कॉमन पार्ट होता है किसी भी नंबर में, मतलब वो नंबर जो दोनों में कॉमन हो। यहाँ पे जो कॉमन आपका आ रहा है वो आपका एक्स आ रहा है, that means x जो इसका HCF हो गया। जब आप क्वेश्चन को रीड करोगे तो क्वेश्चन में ऑलरेडी जो HCF की वैल्यू थर्टीन दे रखी है, that means हम कह सकते हैं जो एक्स है वो तो हमारा कितना हो गया, थर्टीन यहाँ से हो रखा है। ठीक है, अब आपसे पूछा गया सबसे बड़ी संख्या आपको बतानी है, ये थर्टीन एक्स और ये नाइन एक्स है, तो सबसे बड़ी संख्या जो होगी हमारे यहाँ पे थर्टीन एक्स वाली आपकी हो जाएगी, यानी कि थर्टीन एक्स को हम लिख सकते हैं थर्टीन मल्टीप्लाई जो एक्स का जो वैल्यू है वो हमारा थर्टीन आ चुका है, that means one hundred sixty nine आपका ये जो है करेक्ट ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ये आपका अभी जो UP POLICE MATH का जो एग्जाम हुआ था उसमें ये पूछा गया है। साथ साथ आपसे एसएससी 2019 में डिजिटें बदलकर सेम ऐसा ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू आपका ये रहा।
क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया यदि दो संख्याएं हैं उनका लासा मासा क्रम से 609 व 11 है तथा एक संख्या 77 है तो दूसरी संख्या आपको बतानी है क्या होगी। ओके, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, उम्मीद है आप सभी लोगों को ये क्वेश्चन आता भी होगा। तो देख लीजिए किस तरीके से करेंगे। आपका फॉर्मूला होता है first number into second number equals to आपका होता है HCF multiply LCM. ये आपका फॉर्मूला होता है, मतलब दो नंबर आपको दे रखे होते हैं, उनका जो प्रोडक्ट होता है HCF into LCM के बराबर होता है। क्वेश्चन में आपको दे रखा है लासा और मासा, यानी कि LCM एंड HCF दे रखा है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं six hundred nine into eleven, LCM eleven, sorry HCF आपका इलेवन है, LCM आपका सिक्स हंड्रेड नाइन है। उनमें से एक जो नंबर है वो आपका, वो आपको दे रखा है सेवेंटी सेवन, तो हमने यहाँ पे लिख दिया seventy seven multiply second number, दूसरी संख्या आपको बतानी है, तो सेकंड नंबर इक्वल्स टू आपका आएगा six hundred nine multiply eleven upon seventy seven. Okay, अब क्या करना है, यहाँ से सिंप्लीफाई इस क्वेश्चन को करना है। इलेवन से आपका ये सेवन टाइम कट होगा, सेवन से आपका ये एट्टी सेवन टाइम यहाँ पे आपका कट हो जाएगा, ठीक है ना। सुना जो हमारा फाइनल आंसर है वो आपका एट्टी सेवन हो जाएगा, तो जो करेक्ट ऑप्शन इसका ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो गया है। उम्मीद है इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे तो आप उनको कर लेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। ना अब देखिए हमें एग्जाम में क्या करना है, इससे पहले जो भी क्वेश्चन किया है आपको डिवाइड करने का कोई भी जरूरत नहीं है। अब देखो सेवन आ रहा है तो सेवन के एट्टी सेवन के साथ मल्टीप्लाई करने पर नाइन बन रहा है, या फिर डिवाइड करके भी आप एट्टी सेवन को टिक कर सकते हो। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या था, दो संख्या है मासा और लासा दे रखा है टू और सिक्सटी। यदि एक संख्या, यदि संख्याओं में से एक जो संख्या दूसरे की तुलना में चौदह अधिक है, ओके, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे फर्स्ट नंबर हम मान लेते हैं, फर्स्ट नंबर अगर हमारा एक्स है तो दूसरा जो नंबर है वो इससे कितना ज़्यादा है, फोर्टीन, यानी कि चौदह ज़्यादा है। ओके, तो इनके HCF LCM आपको दे रखे हैं। HCF कितना टू, LCM कितना सिक्सटी, जो ऊपर अभी फॉर्मूला यूज़ किया था वही हम यहाँ फिर से अप्लाई करेंगे। First number into second number equals to LCM into HCF, ये आपका फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, ये आपको पता होना चाहिए, राइट। अब क्या करना है, नंबर रखते हैं, यहाँ हमने लिख दिया एक नंबर एक्स हो गया और एक नंबर आपका एक्स प्लस फोर्टीन हो गया, ठीक है ना। अब LCM कितना दे रखा है सिक्सटी, HCF दे रखा है टू, that means ये जो वैल्यू है वन ट्वेंटी के इक्वल आपकी निकल के यहाँ से आएगी। आप चाहो तो यहाँ से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना सकते हो, बट मैं इस वन ट्वेंटी को कुछ इस तरीके से ब्रेक करूंगा। एक नंबर हमारा फोर्टीन के आसपास ज़्यादा आ जाएगा। तो देखिए क्या लिख सकते हैं हम इसको, ट्वेंटी इंटू सिक्स लिखा जा सकता है वन ट्वेंटी को। ट्वेंटी इंटू सिक्स कितना होता है आपका वन ट्वेंटी। अब आप इजीली कंपेरिजन कर सकते हो, अगर मैं छोटा नंबर अगर मैं सिक्स लेता हूँ तो दूसरा नंबर चौदह अधिक हो गया, तो बाई कंपेरिजन अब हम आसानी से कंपेयर कर सकते हैं। अगर एक नंबर मेरा सिक्स है तो दूसरा जो नंबर होगा एक्स प्लस फोर फोर्टीन ज़्यादा जो होगा वो हमारी ट्वेंटी होगी। तो आसानी से क्वेश्चन को इस तरीके से हम एलिमिनेट भी कर सकते हैं। अब क्वेश्चन में आपसे पूछा गया छोटी संख्या बता दीजिए, छोटी संख्या जो होगी वो आपकी यहाँ से सिक्स हो जाएगी। ओके, उम्मीद है ये क्वेश्चन भी आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। तो ये रहा आपका question number four. Question number four, ये क्वेश्चन आया हुआ है एसएससी 2019 में। बोला क्या है, फाइव और थर्टीन के बीच सभी सम संख्याओं का लासा आपका क्या होगा, ठीक है ना। तो पहले फाइव और थर्टीन के बीच में जो सम संख्या है उनको लिखते हैं पहले। तो फाइव से आगे जो इवन नंबर होगा वो सिक्स होगा, फिर उसके बाद एट होगा, फिर उसके बाद आपका टेन होगा, देन उसके बाद आपका ट्वेल्व होगा। सिर्फ आपसे इवन नंबर की बात की गई, यानी कि सम संख्याओं की बात की गई है, तो हमने इनके बीच में जो सम संख्याएं होती हैं वो हमने यहाँ पे लिख ली। अब पूछा गया जो भी आपकी सम संख्या बन रही है, यानी कि सिक्स, एट, टेन और ट्वेल्व का जो भी LCM आएगा वो आपसे पूछा गया, जो भी सम संख्या इनके बीच में उनका आप LCM बता दीजिए। तो इसका जो LCM आएगा वो, वो आपका आएगा वन ट्वेंटी। ओके, वो एक ऐसा नंबर जो टेन से भी डिविजिबल होगा, जीरो तो सबके पीछे आ रहा है, सिक्स से भी डिविजिबल हो, साथ साथ आपका ट्वेल्व से भी हो, तो इसका जो आंसर है वो आपका वो वन ट्वेंटी सही हो जाएगा। जैसे आप बेसिक हम करते हैं सिक्स, एट और टेन, ट्वेल्व का आप LCM निकाल लीजिएगा। नाउ बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आपका ये रहा, बोला गया तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या जो फोर, सिक्सटीन और एट से पूर्णतः विभाजित हो रही हो। तो सबसे पहले हम इसमें से क्या करेंगे, आपके जो नंबर दे रखे हैं, दे रखे हैं फोर, सिक्सटीन और एटीन, ठीक है ना। आप चाहे इनका एक साथ LCM निकाल लीजिए तो भी आपको आंसर मिल जाएगा। अदरवाइज सिंपल सा एक मेथड है, इसमें से एक छोटी संख्या आप पिक कर लीजिए। ओके, पहली बात तो ये सारे के सारे आपके क्या हैं, इवन नंबर है। ओके, जो गिवन नंबर है वो आपकी इवन क्या है, तो इस तरीके से हम ऑप्शन इवन पे भी हम यहाँ से जा सकते हैं। ओके, क्वेश्चन ज़्यादा लेंथी आपसे एग्जाम में पूछे नहीं जाते, क्वेश्चन को थोड़ा समझना है, देन उसके बाद उसको टिक करना है। तो आप फोर से डिवाइड करेंगे तो 112 आपका फोर से कट होगा, 16 से ये सेवन टाइम कट हो जाता है, ठीक है ना। तो इवन थे तो इवन वाला ही यहाँ पे नंबर आपका सही हो जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब आपसे फ्रैक्शन में जब वैल्यू गिवन हो, यूपीएससी 2017 का ये क्वेश्चन है, एक बटे चार और एक बटे पाँच और पाँच अपॉन छः का जो भी लासा निकल के आएगा वो आपको क्या बताना है। जब भी फ्रैक्शन में वैल्यू दे रखी हो तो LCM कैसे निकालेंगे, अब हम लिखेंगे यहाँ पे हम लिखेंगे LCM of LCM of one comma one comma five. या मेरा कहने का मतलब ये है, जब भी LCM निकालेंगे फ्रैक्शन का, ऊपर वाले नंबरों का LCM ऊपर आएगा और जो नीचे नंबर आपको दे रखे हैं उनका HCF आपका डिवाइड में आएगा। ठीक है, फोर, फाइव और सिक्स। अगर यही आपसे पूछा जाता HCF यानी कि मासा पूछा जाता तो हम क्या करते, यही पार्ट ऊपर कर देते, HCF पहले निकालते फिर हम इसका LCM निकालते, ठीक है ना। तो ना अब देखो LCM वन फाइव का कितना आएगा फाइव, और HCF क्या होता है कॉमन, इन सब में कॉमन सिर्फ आपका वन आ रहा है, तो इस तरीके से इसका जो आंसर है वो आपका फाइव आएगा, यानी कि हम बोल सकते हैं इसका जो ऑप्शन है वो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो देख लीजिए किस तरीके का आपका लेवल रहता है एग्जाम में HCF LCM के क्वेश्चन को पूछे जाने का। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। तो क्वेश्चन नंबर सेवन, दो संख्याओं का मासा आपको दे रखा है कितना एट, उनका लासा नहीं हो सकता, ये आपको बताना है। जब भी आपको मासा दे रखा हो और आपसे ये पूछा जाए इन चारों ऑप्शन में से इसका लासा नहीं हो सकता, सीधा सा ये कॉन्सेप्ट है, मासा LCM को कंप्लीटली कट कर देता है। मासा कितना है आपका एट, अब देख लीजिए एट से इसमें कौन सा जो ऑप्शन है जो कट नहीं हो रहा है वही इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। तो एट से ट्वेंटी फोर भी कट हो रहा है, फोर्टी एट भी कट हो रहा है, फिफ्टी सिक्स भी हो रहा है, यानी कि जो ऑप्शन डी यानी कि जो सिक्सटी है वो इसके HCF से कट नहीं हो रहा है, यानी कि इसका जो सिक्सटी है वो आपका LCM नहीं हो सकता है। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट बोला गया तीन संख्या है, तीनों का अनुपात दे रखा है दो, तीन और चार, और जिनका जो मासा है वो बारह है, इनका आपको लासा आपको बताना है। ठीक है ना, तो देखिए किस तरीके से इस क्वेश्चन को किया जाएगा यहाँ से सुनाओ। अब देखो आपको क्वेश्चन में मासा दे रखा है, नंबर क्या है टू, थ्री और फोर। अब नंबर को हम हटाते रेशियो ले लेते, ट्रिक तो यही कहती है टू एक्स, थ्री एक्स और फोर एक्स, ये हमारे तीनों नंबर हो गए। अब इनका HCF कितना है, HCF तो एक्स है ना इनका, जब रेशियो हटाएँगे तो एक्स तो तीनों में कॉमन आ रहा है, और जो इनका जो HCF है वो आपको ट्वेल्व दे रखा है, दैट मीन्स एक्स का वैल्यू आपको ट्वेल्व यहाँ से दे रखा है। ओके, अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ से करेंगे नंबर्स को आप निकाल सकते हो और LCM आप निकाल लीजिएगा। ओके, तो ना पहला नंबर हमारा कितना आएगा ट्वेंटी फोर, पहला नंबर ट्वेंटी फोर आएगा, दूसरा नंबर थर्टी सिक्स आएगा। ओके, एक्स का मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, फिर इसका आएगा फोर्टी एट। अब आपको क्या करना है, twenty four, thirty six, forty eight का सिंपली आपको क्या निकाल लेना है, यहाँ पे LCM निकाल लेना है, वही आपका यहाँ पे जो है करेक्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जब हम इनका LCM निकालेंगे तो देखिए क्या आंसर आएगा। इनका LCM आपका आएगा 144। कितना आएगा? 144। तो चलिए मैं यहाँ पे एक आपको आसान सी एक ट्रिक बताता हूँ, ठीक है ना। तो देखिए जो LCM होता है उसमें हमारा HCF तो आता ही आता है, HCF तो हमारा उसमें आता ही आता है। अगर हम LCM निकालने बैठेंगे तो LCM में HCF तो आता है, कॉमन पार्ट तो आता ही है, क्योंकि एक्स तो तीनों में कॉमन है, एक्स आ गया। अब देखो थ्री इसमें आएगा और बाकी बचा आपका कौन सा नंबर, टू और फोर। अब इन दोनों का भी एक कॉमन पार्ट आ रहा है, क्या आ रहा है, टू। ओके, फिर बचेगा फोर। इन दोनों का जो कॉमन पार्ट वो डायरेक्टली हम यहाँ पे लिख देंगे फोर। ओके, टू और टू फोर हो गया। अब इस तरीके से आपका वन हंड्रेड फोर भी यहाँ से निकल आएगा। तो इस तरीके से कह सकते हैं इसका जो LCM है वो आपका 144 है। ये मैंने निकाला नहीं है, ये तो आप बेसिक से निकाल सकते हो। ओके, तो इंपॉर्टेंट क्या था, नंबर्स निकाल सकते हैं या फिर डायरेक्टली अगर आपको HCF गिवन है तो उन रेशियो का आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए। बट हाँ, यह ध्यान रखना है कॉमन वाला पार्ट एक ही बार लिखा जाता है, क्योंकि टू ये जो था वो इस फोर के अंदर भी आ रहा था, तो हमने डायरेक्टली फोर लिख दिया और थ्री ले लिया, ट्वेल्व हो गया और HCF आपको ऑलरेडी दे रखा है। ठीक है, तो ना बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन आपका ये रहा। तो बोला गया है क्वेश्चन में दो संख्याएँ हैं, दोनों का जो अनुपात है वो कितना, टू और सेवन। संख्याओं का अनुपात दे रखा है टू रेशियो सेवन और साथ साथ आपको इनका LCM दे रखा है फोर्टी टू। LCM कितना, फोर्टी टू, और आपसे पूछा गया दोनों संख्याओं का गुणनफल आपको बताना है। LCM दे रखा है, LCM दे रखा है, राइट नाउ. अब देखिए जो संख्या निकालेंगे, पहले एक संख्या होगी हमारी टू एक्स, दूसरी क्या होगी हमारी सेवन एक्स। हमारे पास ये दो संख्या आएगी। इससे पहले भी जो क्वेश्चन किया था वो HCF के लिया था रेशियो में, अब ये LCM का है। तो इन दोनों संख्याओं का जो LCM होगा वो क्या होगा, कॉमन पार्ट क्या है दोनों में, एक्स, एक्स तो आएगा ही आएगा, बाकी बचे दोनों नंबर यानी कि फोर्टीन। तो ये हमारा हो चुका फोर्टीन एक्स, कितना हो गया फोर्टीन एक्स। ये हमारा इन दोनों नंबरों के लिए हमारा LCM निकल आया। और जो LCM की वैल्यू है वो आपको ऑलरेडी कितनी दे रखी है, फोर्टी टू। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं जो x का वैल्यू वो हमारा कितना आ गया थ्री, x का वैल्यू कितना आ गया थ्री आ गया। दोनों संख्याओं का गुणनफल पूछा है, दोनों संख्याओं का जो गुणनफल होता है वो आपका किसके बराबर होता है, HCF मल्टीप्लाई LCM के। तो प्रोडक्ट ऑफ बोथ नंबर किसके इक्वल होगा, LCM इंटू HCF के। LCM कितना है हमारा फोर्टी टू और जो x है हमारा इन दोनों नंबरों के लिए कॉमन पार्ट है ना, कॉमन पार्ट को हम क्या बोलते हैं, बोलिए HCF बोलते हैं। तो HCF जो होगा हमारा थ्री हो गया। अब आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर बी वन ट्वेंटी six सही हो जाएगा। आप चाहे तो यहाँ से दोनों नंबरों को भी आप यहाँ से निकाल सकते हो। कहने का मतलब मेरा ये है, पहला नंबर हमारा टू एक्स था, तो यहाँ से टू थ्री जा सिक्स एक ये आएगा, दूसरा नंबर हमारा सेवन एक्स है, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन हो गया। आप इनका मल्टीप्लाई कर लीजिए, जब आप मल्टीप्लाई करोगे ना फिर भी आपको यहाँ से वन ट्वेंटी सिक्स देखने को मिलेगा। तो आप इस तरीके से भी क्वेश्चन की तरफ जा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। तो क्वेश्चन नंबर टेन ये रहा। तो देखिए किस तरीके से आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में HCF LCM के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उम्मीद है इसके बाद आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन में बोला गया है यदि दो सह अभाज्य संख्याओं का गुणनफल 306 है तो इनका LCM कितना होगा। दिल्ली पुलिस 2023 में पूछा गया है। ठीक है ना। तो सबसे पहले बात आती है सहअभाज्य संख्या क्या होती है हमारी। सहअभाज्य संख्या वो होती है ऐसे दो प्राइम नंबर सिर्फ उनके बीच में आपका एक ही कॉमन फैक्टर हो, वो आपका क्या हो, वन हो। वन के अलावा कोई भी और एक और कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। तो एग्जाम्पल के लिए हम लिख सकते हैं, एक ले लिया मैंने इलेवन और एक ले लिया मैंने, जैसे कुछ भी हम एक और ले सकते हैं, दो अभाज्य संख्याएँ हैं, इलेवन हो गया और आप एक ले लीजिए थर्टीन, राइट। दोनों को प्राइम नंबर हो गए, दोनों का जो डिफरेंस, दोनों का जो भी कॉमन फैक्टर आएगा वो आपका क्या होगा, इन दोनों का जो मल्टीप्लाई करके नंबर निकल के आएगा वो इनका क्या होगा, LCM होगा। जब हम इनका मल्टीप्लाई करेंगे हमें मिलेगा 143, यानी कि दो अभाज्य संख्याएँ, उन दोनों का गुणनफल 143 है, तो उनका LCM भी तो यही होगा, क्योंकि एक नंबर हमारा क्या है इलेवन है, दूसरा कितना है थर्टीन है, दो अभाज्य संख्याएँ हो गई, इनका जो LCM होगा इन दोनों का प्रोडक्ट ही तो होगा। तो सेम यही बोला गया है, यदि दो संख्याएँ हैं उनका जो गुणनफल है 306 है, तो इनका लासा कितना होगा, लासा भी हमारा 306 होगा। ऐसे आप रिजल्ट डायरेक्टली याद कर सकते हैं, दो अभाज्य संख्याओं का गुणनफल दे रखा होगा, वही गुणनफल उनका LCM बोला जाएगा। आप इस तरीके से भी जा सकते हैं, या फिर मैंने यहाँ पे समझा दिया है, दो अभाज्य संख्या ले ली, ठीक है, इनका जो मल्टीप्लाई है 143 होगा, LCM भी तो 143 होगा। ओके, नाउ अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 11, 15, 30 और 24 का LCM कितना होगा। UP POLICE 2018 का ये क्वेश्चन है। ठीक है, किस तरीके से आपको ये सॉल्व करना देख लीजिए, 15, 30, 24। ओके, हम सबसे स्मॉलेस्ट नंबर से भी हम जा सकते हैं, अदरवाइज जो आपका सिंपल मेथड हम जो पढ़ते चले आ रहे हैं आप वहां से भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे कंप्लीट सॉल्यूशन इसका कर दिया है। 15, 30, 24 का जब आप LCM निकालोगे, इसका जो LCM आपका आएगा वो आपका आएगा कितना, 120। 120 एक ऐसा नंबर होगा जो तीनों से आपका कट हो जाएगा। तो देख लीजिए किस तरीके का आपका HCF LCM का जो लेवल है क्वेश्चन का आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में रहा है। UP POLICE ही नहीं बल्कि अदर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तरफ हम जाते हैं तो भी ये देख लीजिए कैसा लेवल आपके क्वेश्चंस का रहता है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो ये रहा आपका question number twelve. Question number twelve आपका डेसिमल में दे रखा है। क्वेश्चन में बोला गया eight sorry nine, eight point one, zero point twenty seven, zero point nine का जो LCM होगा वो आपका क्या होगा। ये आपका दिल्ली पुलिस 2023 में आपसे पूछा गया है। साथ साथ आपसे आरआरबी ग्रुप डी का भी ये क्वेश्चन है, ठीक है। कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जरा ध्यान से समझिएगा। आपको यहाँ पे डेसिमल को काउंट ही नहीं करना है, सिर्फ आप नंबर की तरफ जाइएगा। नंबर हमने ले लिया nine, eighty one, twenty seven, okay, और आपका नाइन। अब LCM क्या होता है? LCM हमारा वो नंबर होता है ऑप्शन में जो होगा वो इन सबसे कट हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए नाइन से एट्टी वन कट होता है, एट्टी वन से एट्टी वन भी जाएगा, ट्वेंटी सेवन से भी एट्टी वन कट हो जाएगा, थ्री कितने टाइम कट होगा, थ्री टाइम, और नाइन से भी ये कट हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने डायरेक्टली हमने क्वेश्चन को एलिमिनेट करके ऑप्शन नंबर वी हमने यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लिया। इसका जो नंबर होगा वो आपका एटी वन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। क्वेश्चन नंबर थर्टीन UP POLICE 2018 का ये क्वेश्चन है। बोला गया है सोलह, चौबीस और अट्ठाईस में प्रत्येक में से विभाज्य होने वाली चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या बतानी। एक ऐसी संख्या जो सोलह से भी कट हो जाए, ट्वेंटी फोर से भी और ट्वेंटी एट से भी आपकी कट हो जाए। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन का तो देखो एक तो डायरेक्टली हम LCM निकाल सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ ट्रिक से भी जा सकते हो। जैसे कि मैं सीधे करेक्ट ऑप्शन की ही यहाँ से बात करूँ, जैसे इसका जो ऑप्शन है वो आपका डी सही है। अदरवाइज आप सारे क्वेश्चंस को कुछ इस तरीके से करिएगा, जो भी आपको नंबर दिए जाते हैं, जैसे कि आपको नंबर दे रखा है सिक्सटीन, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी एट, इन सब का आपको क्या करना है, इसमें से वो नंबर पिक करना है जो सबसे स्मॉलेस्ट होगा, यानी कि सिक्सटीन होगा। तो वन बाय वन चेक करेंगे। अब हम ये देखेंगे सिक्सटीन से कौन सा ऑप्शन जो है कंप्लीटली कट हो रहा है। अब आप बोलोगे इतना बड़ा नंबर डिवाइड कैसे करेंगे, तो हम इसको ब्रेक करके लिखेंगे सिक्सटीन से नाइन्टी सिक्स तो कट होता है ना सिक्स टाइम, तो इसको मैंने लिख दिया ninety six hundred plus three hundred fourteen. अब ऐसे ही इसको ब्रेक करना है ninety six hundred plus one sixty four, okay. Same third वाले को लिखेंगे ninety six hundred plus two hundred sixty four, okay. फिर इसको लिखेंगे ninety six hundred plus one hundred forty four. अब देखिए नाइन्टी सिक्स हंड्रेड जो है सिक्सटीन से कट हो जाएगा, बाकी बचे और नंबरों की तरफ देखते हैं। सिक्सटीन से सिर्फ इसमें जो आपका कट हो रहा है वो वन हंड्रेड फोर वाला पार्ट ही कट हो रहा है। इस तरीके से हम बोल सकते हैं इसका जो ऑप्शन है वो डी सही हो जाएगा आपका, ठीक है ना। तो ना अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और फिफ्टीन की, और इसी के साथ अपने सेशन को आज हम कंप्लीट करेंगे। तो ये जो क्वेश्चन है आपका UP POLICE 2018 में पूछा गया है, साथ साथ आपसे यही क्वेश्चन एसएससी में भी आपसे पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में बोला गया है आपसे fifty two, seventy eight and one hundred fifty six का जो HCF होगा वो आपका क्या होगा। नंबर आपको दे रखे हैं fifty two, seventy eight and one hundred fifty six. अब देखिए ध्यान से, इससे पहले भी एक क्वेश्चन हमने किया था इसी वीडियो में, मैंने बोला था नंबरों को चेक कर लीजिएगा, नंबर आपके क्या है, इवन है, तो इवन है तो ऑड वाले पार्ट तो दोनों ही यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि थर्टीन और थर्टी नाइन यहाँ से अब ऑप्शन के लिए सही ऑप्शन नहीं होंगे। ओके, बचे हमारे दो ऑप्शन ट्वेंटी सिक्स और टू। अब देखो फिफ्टी टू टू से कट हो जाएगा, सेवेंटी एट भी फिफ्टी सिक्स भी। अब हमको देखना है टू तो हो नहीं सकता, टू से जो फिफ्टी टू है ट्वेंटी सिक्स टाइम कट हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है फिफ्टी टू के तो जो फैक्टर होंगे वो ट्वेंटी सिक्स भी तो हो गया, तो इसको टू इंटू ट्वेंटी सिक्स भी तो हम लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं सिर्फ टू ना होके ट्वेंटी सिक्स जो है इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स से भी सेवेंटी एट आपका थ्री टाइम कट होता है। ओके, तो इस तरीके से हमारा ट्वेंटी सिक्स ऑप्शन सही हो गया। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, दो संख्याओं का अनुपात आपको दे रखा है नाइन और थर्टीन, मासा दे रखा है आपको, इसका कितना है सिक्स है, तो इसका LCM आपको बताना है। ये क्वेश्चन आपसे एमटीएस में पूछा गया, साथ साथ एसएससी सीजीएल का ये क्वेश्चन है, देख लीजिए किस तरीके से इसको करेंगे। तो दो संख्याओं का अनुपात दे रखा है कितना है, आपको ध्यान रखा, ध्यान ये रखना है जब भी आपको रेशियो दे रखा हो किसका, ऐसे नंबर जो आपके ऑड नंबर है उनमें कोई भी चीज़ कॉमन नहीं आ रही है। ओके, that means कहने का मतलब ये है उनका जो HCF है वन हो, HCF कितना हो वन हो। रेशियो क्या दे रखा है नाइन और थर्टीन, इनका जो रेशियो है ओके इनमें कॉमन पार्ट कुछ भी नहीं आ रहा, तो फिर क्या करेंगे डायरेक्टली हम क्या करेंगे आंसर निकल आएगा, जो भी आपको नंबरों का रेशियो दे रखा है उनको मल्टीप्लाई करिए उसके HCF के साथ, मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी आपका आंसर आएगा वो एकदम इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो देखिए किस तरीके से करेंगे, इसको आप लिख सकते हो thirteen six seventy eight into nine. Okay, अब आपको क्या करना है, UNIT DIGIT से भी हम क्वेश्चन की तरफ यहाँ से जा सकते हैं। अब मल्टीप्लाई करिए नाइन्टी सिक्स का सेवेंटी एट के साथ, नाइन का एट के साथ करेंगे सेवेंटी टू, सेवन आ गया, कैरी आपका रहेगा सेवन। ओके, अब नाइन से नाइन सिक्स जा कितना, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री हो गया, तो इसका मतलब सिक्स हंड्रेड वाला ऑप्शन तो रॉन्ग हो गया, तो टू तो सिर्फ हमारे ऑप्शन सी में आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया सेवन हंड्रेड टू इसका जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अदरवाइज मैंने आपको बेसिक भी आपको यहाँ पे बताया हुआ है किस तरीके से करेंगे, नंबरों का रेशियो ले लेंगे, नंबर हमारे आ जाएंगे, एक हो जाएगा हमारा नाइन एक्स, एक हो जाएगा थर्टीन एक्स, इनका जो HCF आएगा वो आपका कितना निकल के आएगा एक्स, HCF कितना हो गया एक्स हो गया, ठीक है ना। तो जो HCF है वो तो आपको ऑलरेडी सिक्स दे ही रखा है, ओके, बात करते इनका आपसे पूछा गया LCM, नंबर आपके क्या है नाइन एक्स और थर्टीन एक्स। जब हम नाइन एक्स और थर्टीन एक्स का जब हम LCM निकालेंगे तो कॉमन पार्ट तो एक बार लिखा जाएगा, यानी कि कॉमन पार्ट तो इसमें एक्स है। ओके, एक्स आपका कॉमन पार्ट हो गया, साथ साथ बाकी बचे हुए नंबर भी तो लिखे जाते हैं नाइन इंटू थर्टीन। इस तरीके से जब आप देखोगे इस क्वेश्चन को तो सेम यह वही क्वेश्चन बन गया है जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये 702 इसका जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ओके, कहने का मतलब ये था सिर्फ कॉमन क्या होना चाहिए, उनमें वन होना चाहिए रेशियो में, और मासा आपको दे रखा हो यानी कि HCF दे रखा हो तो उनका तीनों में आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका LCM निकल आएगा। तो आज की ये हमारी क्लास नंबर थर्ड थी जिसमें हमने देखा HCF और LCM के किस तरीके से क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में UP POLICE ही नहीं बाकी अदर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जो लेवल रहता है कैसा आपका रहता है। उम्मीद है आपके जो डाउट होंगे HCF LCM को लेके वो आपके यहाँ पे क्लियर हो चुके होंगे। आप ऐसे ही क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.